दोस्तों आपका स्वागत है चमतकरी टोट के चानल में अगर आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत करें लाइक कीजिए, शेर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए सुल्जे की हर समस्या एक रोटी और चीनी के इस उपाय से चमकेगी किस्मत जी हाँ दोस्तों, एक रोटी और चीनी के इस उपाय से चमकेगी किस्मत आज करें तो सुल्जेगी हर समस्या शास्त्रों में कहा गया है कि सच्चे मन से किया गया एक रुपई का दान भी भाग्य बदल देता है वैदिक जोतिश तथा लाल किताब में इस माननता के आधार पर कई प्रकार की उपाय बताए गए हैं जिने करने से आप अपनी सारी समस्याओं से मुक्थ हो सकते हैं जरुरत है तो केवल सच्चे मन से इन उपायों को करने की आईए जानते हैं कुछ ऐसे ही उपायों के बारे में असाध्य बिमारी दूर करने के लिए अगर घर में कोई बहुत ज़्यादा बिमार हैता हो या उस पर दवायों का असर नहीं हो रहा है तो इसके लिए लाल किताब में एक उपाय बताया गया है इस उपाय में रात को एक रुपए का सिक्का सिरहाने के निचे रखकर सो जाएं सुबह उठकर उस सिक्के को शमशान में फेक दे और बीना पीछे मुड़ कर देखे वापस आ जाएं जल्दी ही बीमारी खत्म होनी शुरू हो जाएगी नौकरी तता वेपार्क में प्रद्धी के लिए अगर आपके वेपार्क में मंदी आ गई या नौकरी में परिशानी आ रही है तो यह उपाय सबसे अच्छा उपाय है किसी साफ शीशी में सरसो का तेल भर कर उस शीशी को किसी भैती नदी के जल में डाल दे इसके बाद मन ही मन इस प्रकार प्रातना करे कि है इश्वर मेरी आर्थिक उन्नती के मार की सभी बाधाओं को दूर करके धना गमन का रास्था खोल दे शिग्रही मन्दी का असर जाता रहेगा और आपके वैपार में जान आ जाएगी और धन के आगमन की गती में प्रिद्धी हो जाएगी वैपार दिन दुना रात चौगुना बढ़ाने के लिए अगर आपका वैपार अच्छा नहीं चल रहा है तो सबसे अच्छा उपाय है कि बुदवार के दिन एक तोता पिंजरे सहीत खरीद कर लाएं तथा उस तोते को किसी खुले स्थान पर आजाद कर दें तोता उड़कर जितनी दूर जाएगा उतना ही आपके वैपार में मुनाफ़ा बढ़ेगा इस उपाय को आप एक बार से जादा बार भी कर सकते हैं हर समस्या को सुलजाने के लिए टोटका अगर आटे में पीसी हुई चीनी मिला कर रोज चीटियों के बिल पर डालें तो बड़ी सी बड़ी समस्या भी चुटकी बजाते ही दूर हो जाती है इस उपाय को खास राहू के लिए इस्तेमाल किया जाता है उस उपाय से राहू अपनी पूरी शक्ती के साथ आपकी मदद करता है और आपके बड़े से बड़े दुरभाग्य को भी सौभाग्य में बदल देता है अच्छे दिन लाने का उपाय शाद पक्ष में रोज सुभव एक रोटी अपने पित्रों के नाम से निकाल कर सुभव के समय किसी गाय को खिला दे इस उपाय का तुरंद असर होता है और देखते ही देखते आपके बुरे दिन दूर होकर धन, सुक, संपती की फ्राप्ती होती है जी हाँ दोस्तों एक रोटी और चीनी के इस उपाय से जरूर चमकेगी आपकी किस्मत ऐसे और उपाय जानने के लिए बने रहें जुड़े रहें चमतकारी टोटके चैनल के साथ